हेलो स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है YRS Class में। स्टूडेंट, अगर आप कक्षा दस में हैं तो विषय हिंदी का किताब खोल लीजिएगा। हिंदी की किताब में पृष्ठ नंबर बीस, पृष्ठ नंबर बीस खोल लीजिएगा। पृष्ठ नंबर बीस में जो है प्रश्न दिया गया है हिंदी गद्य के विकास से संबंधित प्रश्न। तो ये जितने भी प्रश्न हैं इन सभी प्रश्न में जो है दस नंबर का प्रश्न जो है परीक्षा में आता ही है, हंड्रेड परसेंट है। तो सभी का उत्तर मैं बता रहा हूँ। अभी तक हमने जो है एक सौ चौवालीस नंबर तक जो है उत्तर बता दिया हूँ। यहाँ पे देखिएगा एक सौ चौवालीस नंबर तक का जितने भी प्रश्न के उत्तर हैं हमने बता दिया। आज की इस वीडियो में एक सौ पैंतालीस नंबर से जितने भी प्रश्न दिए गए हैं उसका मैं उत्तर बताने वाला हूँ। तो आइए वीडियो देखते हैं। तो स्टूडेंट यहाँ पे देखिएगा, पहला प्रश्न है, यानी कि एक सौ पैंतालीस नंबर का जो प्रश्न दिया गया है किताब में, कह रहा है कि कलम का सिपाही कौन सी विधा है। विधा का मतलब ये होता है कि ये जो कलम का सिपाही, ये जो रचना है, ये कौन सी विधा है। विधा का मतलब ये हुआ कि जीवनी है, कि आत्मकथा है, नाटक है, संस्मरण है, कहानी है, क्या है ये बताना है। तो आपको उत्तर लिखना है कि कलम का सिपाही जीवनी विधा है। कौन सी विधा है? जीवनी विधा है। तो आपसे अगर पूछा जाए कि कलम की सिपाही कौन सी विधा है, तो आपको बताना है कलम का सिपाही जीवनी विधा है। अगला स्टूडेंट प्रश्न है कि एक सौ अड़तालीस नंबर पे कह रहा है कि किसी एक कहानीकार का नाम लिखिए। तो मतलब किसी एक कहानीकार का नाम लिख देना है बस खाली आपको। इस वैसे तो बहुत सारे कहानीकार हैं, मतलब बहुत सारे हैं, तो आप उनका भी नाम लिख सकते हैं। मतलब यहाँ पे एक ही कह रहा है तो आप लोग एक ही लिखिएगा। तो यहाँ पे लिख दीजिएगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल। बस आप लोग नाम लिख दीजिए, काम हो जाएगा। चाहे तो इसके अलावा भी बहुत सारे जो हैं लेखक हैं जो कहानीकार हैं, तो उनका भी नाम लिख सकते हैं, मगर आप इनका नाम लिख देंगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि ये पहला पार्ट आपका किताब का है। क्या एक सौ उनचास नंबर पे प्रश्न कह रहा है कि स्टूडेंट कि बाण भट्ट की आत्मकथा के लेखक का नाम बताइए। यानी ये जो बाण भट्ट की आत्मकथा, ये जो दिया गया है इतना बड़ा नाम, इसका जो है लेखक का नाम बताना है। तो इसके लेखक कौन है? वो है, उत्तर में आपको लिखना है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। चाहे आप डायरेक्ट नाम लिख सकते हैं या फिर इस तरह से लिख सकते हैं कि बाण भट्ट की आत्मकथा के लेखक आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं, इस तरह से भी लिख सकते हैं। एक सौ पचास नंबर पे प्रश्न है स्टूडेंट, कह रहा है कि क्या भूलूं क्या याद करूं किस साहित्यकार की आत्मकथा है। इसका मतलब ये हुआ स्टूडेंट, आसान भाषा में समझे, ये कह रहा है कि ये जो क्या भूलूं क्या याद करूं के लेखक कौन है, आसान भाषा में समझे तो ये साहित्यकार की आत्मकथा है। साहित्यकार का मतलब ये हुआ कि लेखक का नाम बताना है। तो आपको उत्तर इस तरह से लिखना है कि क्या भूलूं क्या याद करूं हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा है। ये उत्तर कंप्लीट हो जाएगा, महत्वपूर्ण है, इसे भी आपको अच्छे से याद कर लेना है।
अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है स्टूडेंट कह रहा है कि एक सौ इक्यानवे नंबर पे सेवा सदन, मैला आंचल एवं चंद्रगुप्त कृति के लेखक का नाम लिखिए। यानी जो है हमें एक, दो, तीन, तीन दिया गया है, इन तीनों का जो है लेखक का नाम लिखना है। तो उत्तर में हम लिखेंगे, पहले एक तरफ जो है रचना लिख देंगे, सेवा सदन, मैला आंचल, चंद्रगुप्त, सामने सामने उसके लेखक का नाम लिख देंगे। तो मैं सेवा सदन के लेखक कौन है, वो है मुंशी प्रेमचंद। और अगला है मैला आंचल, तो मैला आंचल के लेखक कौन है, वो है फणीश्वर नाथ रेणु। अगला है चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त के लेखक कौन है, वो है जयशंकर प्रसाद। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है स्टूडेंट एक सौ बावन नंबर पे कह रहा है कि इंडिया इन कालिदास, उजली आग, तीर्थ सलील एवं एक घूंट के लेखक का नाम लिखिए। यानी हमें रचना दे दिया गया है, इन सभी रचना का लेखक का नाम लिखना है। तो उत्तर हम लिखेंगे, पहले हम जो है एक तरफ जितनी भी रचना दिया गया है उसका हम नाम लिख लेंगे। तो रचना हमें क्या क्या दिया गया है, पहला दिया गया है इंडिया इन कालिदास, दूसरा दिया गया है उजली आग, तीसरा दिया गया है तीर्थ सलील और चौथा दिया गया है एक घूंट। तो स्टूडेंट पहला है इंडिया इन कालिदास, तो इसके लेखक कौन है, आप लोग हमें कमेंट करके बताइएगा कि इसके लेखक कौन है। अगला है उजली आग, तो उजली आग के लेखक कौन है, वो है रामधारी सिंह दिनकर। तीसरा है तीर्थ सलील, तीर्थ सलील के लेखक कौन है, वो है पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी। और चौथा दिया गया है इन एक घूंट, तो एक घूंट के लेखक कौन है, वो है जयशंकर प्रसाद। तो स्टूडेंट ये थे महत्वपूर्ण प्रश्न। हमने जो है आपको 145 नंबर से लेकर एक सौ, एक सौ बावन नंबर तक का प्रश्न का उत्तर बता दिया है। जितने भी प्रश्न बचे हुए हैं मैं अगली वीडियो में बताऊंगा। तो जितने भी प्रश्न हमने अभी आपको बताया, इन सभी प्रश्नों को आप लोग कॉपी में अच्छे से लिख लीजिएगा और याद कर लीजिएगा। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद है वीडियो को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.